आतंकियों से कैसे निपटना है ये भारतिय सेना अच्छी तरह से जानती है सेना ने इस बार छुपे हुए आतंकियों को बड़ी ही सटीकता से ढूंड निकाला और मार गिराया अब कश्मीर से इसी तरह का एक वीडियो सामने आया है जिसमें आतंकियों को ढूंडने का एक नया तरीका निकाल लिया गया है आपको जानकारी देदे की आतंकी जब छुपकर हमला करते हैं तो उन्हें ढूंडना बेहद ही पेचीदा काम होता है इसमें कई खत्रे शामिल होते हैं पहला तो ये की ऑपरेशन में लगे जवानों को अपनी सुरक्षा का ध्यान रखना होता है और दूसरा ये की इस ऑपरेशन में कोई बेकसूर ना मारा जाए लेकिन इस बार सुरक्षा भलो ने आतंकियों को पहले ड्रोन के जरिये ढूंडा और उसके बाद उनका काम तमाम कर दिया कश्मीर के पुलवामा में एक उपरेशन के दौरान सुरक्षा भलो ने लशकरे तैबा के डिप्टी कमांडर सही तीन आतंकियों को मार गिराया है जैसे ही ड्रोन की नजर इन तीन आतंकियों पर पड़ी इनका अंत निश्चित हो गया इस लीडियो में आप देख सकते हैं कि ये तीनों आतंकियों कैसे छिपे हुए हैं और सुरक्षा भलो पर हमला कर रहे हैं आपको जानकारी दे दे कि इससे पहले भी आतंकियों मकानों और संक्री जगों की आड़ लेते थे सर्च ऑप्रेशन के दौरान इन आतंकियों को ढूड़ना बेहद ही मुश्किल काम होता था कई बार इन आतंकियों को स्थानिय लोगों की मदद भी मिलती थी सुरक्षा भलो का इन तक पहुचना लगभग असंभव होता था लेकिन अब ऐसान नहीं होगा टेकनोलेजी का इस्तमाल करके अब सुरक्षा भलो ने बड़ी ही सटीकता से इने ठिकाने लगाना शुरू कर दिया है इस तरह के ऑपरेशन्स में टेकनोलेजी का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि सिर्फ आतंकी ही निशाने पर आता है और बेकसूर लोग क्रॉस फायर में नहीं मारे जाते